हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back again to Proxy Gyan. मैं आपका एजुकेटर सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे Proxy Gyan यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि हमने यूपीपीसीएस के जो एग्ज़ाम्स का GS-Paper 1 की किताब कवर कर रहे थे, तो उसी का कंटिन्यूएशन सीरीज़ है, पार्ट थ्री वीडियो रहेगा दोस्तों, जहाँ पे हम थर्ड टॉपिक जो मेंशन किया गया है फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में आज हम पढ़ेंगे। जी हाँ, पार्ट वन पार्ट टू ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोड है, अभी तक आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ देखिएगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में किस तरह से आपको टॉपिक्स पूछे जा रहे हैं, क्या-क्या क्वेश्चन है उसमें, सारा कुछ मैंने डिटेलली कवर किया है। तो लेट्स स्टार्ट। यहाँ पे फ्रीडम स्ट्रगल में आपको देखिए क्या-क्या टॉपिक्स आज हम पढ़ेंगे। Revolt of 1857, formation of Indian National Congress, Swadeshi movement, non cooperation movement, civil disobedience, quit India और फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में पढ़ाने वाला हूँ। चलिए, तो पहला हो गया हमारा रिवॉल्ट 1857। दोस्तों थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको भी अच्छा दिखे। तो revolt of 1857 was a result of cumulative effect. देखिए एक रीज़न बोल के नहीं है, कई तरह के ऑथर्स, कई तरह के जो हिस्टोरियंस है उन्होंने लिखा है कि डिफरेंट डिफरेंट रीजंस मिला के जो है इसका रिवॉल्ट होना शुरू हुआ है। बिकॉज कई लोगों का कहना है कि फार्मर्स को सताया जा रहा था, ज़मींदार्स को एक्सप्लॉइट किया जा रहा था और कई लोगों का इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। ओके, एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज उनके जो है बहुत ही ख़राब थे, राइट। और इमीडिएट रीज़न अगर आपको पूछे तो आप सभी लोगों को पता होगा कि जो गन्स यूज़ किया करते थे सिपाहीस, तो उसमें जो है पिग फैट मिलाया जाता था दोस्तों, जो बुलेट्स में होते हैं, जो कैप रिमूव करते हैं ना, उस कैप में पिग फैट था। ये तो रिलीजियस मैटर हो गया। तो चलिए इसमें आपको बताता हूँ मैं। Revolt of 1857 was result of cumulative effect of British expansion policy, economic exploitation, administrative policy which adversely affect किसको, प्रिंसली स्टेट्स को, सिपाहीस को, ज़मींदार्स को, पीजेंट्स को, रिलीजियस लीडर्स को। दोस्तों द रिवॉल्ट ऑफ 1857 स्टार्टेड कब हुआ था? टेंथ में, when the company East India Company Indian soldier at Meerut rebelled called Sepoy Mutiny by the British. It is now recognized as first war of independence. दोस्तों the rebellion was a major anti colonial movement against the aggressive imperialist policy of the British. ठीक है, क्या क्या कॉजेस है, पहला देख लेते हैं हम economic cause. Okay, so heavy taxation लगाने की वजह से ट्रेडिशनल इकोनॉमिक फैब्रिक को डिस्ट्रॉय कर चुके थे दोस्तों ये लोग। डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी लगाया गया था, वेरियस ज़मींदार्स, तालुकदार्स, इन सारे लोगों का स्टेटस छीना गया था दोस्तों। पॉलिटिकल कॉज की बात करें, introduction of doctrine of lapse, subsidiary alliance, उसका the expansionist approach resulted in loss of trust. और सोशो रिलीजियस कॉजेस की बात करें तो पहला हो गया क्रिश्चियन मिशनरीज उस वक्त पे बहुत एक्टिव थे, कई सारे लोगों को जो है रिलीजन कन्वर्ट किया जा रहा था क्रिश्चियंस में through this missionaries. Various social reform such as abolition of sati, supporting widow remarriage, religious disabilities 1956 में जो एक्ट हुआ था पास किया गया था, राइट, ये सारा कुछ हो गया था। मिलिट्री कॉजेस की बात करें, दिस वाज रेशनल और racial supremacy, In the British army the emoluments and service allowance were discriminatory. Indians कितना भी सर्व कर ले उनकी पोजीशन ना बढ़ती थी, ना उनके एमॉलमेंट्स ना उनकी सैलरी बढ़ाई जाती थी दोस्तों। जितने भी हाई लेवल के पोस्ट होते थे वो सारा कुछ ब्रिटिशर्स के लिए रिजर्व किया जाता था, ब्रिटिश आर्मी के लिए। The issue of Enfield rifle cartridge, हाँ जी, जो कैटरिज जिसे कहते हैं, इसको काउ और पिग फैट से बनाया जाता था। Spread of revolt initially nineteen and thirty fourth in native infantry refuse to use Enfield rifle and Mangal Pandey was executed third native cavalry at Meerut, sparked off revolution on tenth May 1857 and march towards Delhi तक पहुंच चुका था। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप मैप में, ओके, बहादुर शाह, जनरल बख्त खान, ओके, लखनऊ में जो है बेगम हजरत महल, जगदीशपुर में कुंवर सिंह, बरेली में जो है खान बहादुर खान, कानपुर में जो है नाना साहेब, राइट, रानी लक्ष्मीबाई झांसी में। तो तरह डिफरेंट डिफरेंट एरियाज पे इन्होंने रिवॉल्ट को आगे बढ़ाया है। And reason for the failure of the revolt की बात करें तो limited territorial extent, it was mainly in central part of India. जी हाँ, limited social base, big zamindar in an act of loyally acted supported British. Poor arms and equipment की बात करें, rebel had few guns, swords and spears, uncoordinated and poorly organised, no central leadership and poor communication, no unified ideology दोस्तों, backward looking movement lacked futuristic perspective. क्या क्या चेंजेस किए गए जब ये रिवॉल्ट हुआ था 1857 में? पहला जो चेंज देखने को मिला है हमको मिलिट्री पॉलिसी। जी हाँ, European supremacy was establish, key post were given only to, कहाँ पे, यूरोपियंस को देने के लिए बात की गई थी, जैसे मैंने अभी बताया आपको। Only soldiers who supported British were put in combat category and rest in non combat category. Political policy की बात करें तो era of annexation and expansion ended. Policy of appeasement started by giving Star of India awarded in 1861 to Gwalior and Bhopal दोस्तों। नेक्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी की बात करें तो under Victoria proclamation the participation of Indians in administrative matters and एक नई पोस्ट क्रिएट की गई है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट दोस्तों, एंड बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को निकाल दिया गया था। उससे, उससे पहले सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से अभी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बनाया गया। British favoured intellectual class as they remain neutral और कोई भी सोशल रिफॉर्म्स करने से मना कर दिया गया है दोस्तों, ठीक है। Next observation by British historians की बात करें तो पहला हो गया Rees observe that the revolt of 1857 was war against Christianity, क्योंकि उस वक्त जो है क्रिश्चियन मिशनरीज बहुत ही तेज़ी से लोगों का यू नो रिलीजियस जो धर्म होता है उसको चेंज करते रहे। But the statement of Rees has certain strict reservation like Christianity was not target during the revolt, even though some of the conservative section of Indian society were against the imposition of Christianity over them. Next, Outram observed that the revolt of 1857 was Muslim conspiracy to overthrow the British rule from India. Okay, एक मुस्लिम कॉन्स्पिरेसी भी कहते हैं।
सो आउट्राम का कहना है कि the Muslim wanted to bounce back into ruling system and thus conspired against the British rule. ये भी कोई <laughs> वैलिड रीज़न नहीं है। और होम्स कहना है कि this revolt was a clash of civilization and barbarians. दोस्तों बेंजामिन डिजारेल इनका कहना है कि नेशनल रिवॉल्ट है। Lawrence and Seeley had some coherence with Indian view point, specially with that of S N Sen, जिन्होंने लिखा था अपनी किताब में कि एक मिलिट्री रिवॉल्ट होने वाला है दोस्तों। Okay, therefore out of many view points Indian historians and British historians had different context of expression. आप थोड़े बहुत इसमें जो है इतने सारे अगर आपको याद नहीं होते तो दो तीन नाम का आप याद रख लीजिए, उनका रेफरेंस आप लिख सकते हैं एग्जाम में, अच्छे पॉइंट्स मार्क्स मिलेंगे आपको। उसके बाद है हमारा formation of Indian National Congress party and early nationalist movement. Formation of Indian National Congress was national culmination of political work of previous year. क्या क्या फैक्टर्स है? पहला हो गया वेस्टर्न थॉट एंड एजुकेशन, दूसरा हो गया एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल एसोसिएशन, तीसरा rise of middle class intelligence दोस्तों, और चौथा political and administrative unification of country. जी हाँ, फॉलोइंग मेथोडोलॉजी क्या थी इनकी कांग्रेस की? फ्रॉम मॉडरेट फैक्शन की बात करें तो constitutional means of agitation with four walls of law. तो इनका रिवॉल्ट या हथियार उठाना, किसी को मारना मकसद नहीं था कि लॉस के अंदर ही रह के काम करके इनकी तरफ रिवॉल्ट किया जाता था दोस्तों। Then creating a public opinion about national law issues के बारे में and political education of people, campaigning abroad to press British government, method of prayer and petition to the rulers, ये इनके पॉलिसीज थे। And following were the achievements of the Congress, economic critic of British imperialism by exposing drain of wealth दोस्तों, constitutional legislative reforms such as expansion of council which gave opportunity for more association of Indians, provision of indirect elections, budget discussions, ये सारा कुछ किया गया। उसके बाद campaign for administrative reforms and spreading national consciousness, nationalist attack at the political roots of colonial okay uh, state and sowed seed of disinfection. This is by the period of 1875 to 1905 तक यही चला था दोस्तों। Okay, उसके बाद आता है स्वदेशी मूवमेंट। लॉर्ड कर्जन ने क्या किया, बंगाल को डिवाइड कर दिया था on basis of political administrative requirement, but actually बोलते हैं ना पर्दे के पीछे कुछ और होता है। He was using the policy of divide and rule to counter nationalist wave of Congress. Bengal being splitted, Swadeshi movement was launched. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप। So women, student and large section of urban and rural population participate actively for the first time. Swadeshi movement तीन तरह के हैं, पॉलिटिकल हो गया, इकोनॉमिक हो गया, सोशो culture हो गया। पॉलिटिकल जो कि anti imperialist in nature, economic जो कि indigenous industry, social culture Hindu Muslim unity के बारे में ज़्यादातर फोकस किया गया है। ओके, पॉलिटिकल स्वराज एम था इनका, और यूज ऑफ समिति मासेस। वही अगर इकोनॉमी में देखें तो आत्मशक्ति, सेल्फ रिलायंस दोस्तों, Okay, जितने भी ब्रिटिशर्स के प्रोडक्ट हैं उसको बाइकआउट किया जाए। आज जो हम कर रहे हैं ना आत्मनिर्भर भारत, वो कब का हो चुका था इन स्वदेशी मूवमेंट, कि हमारे खुद के प्रोडक्ट्स को हम यूज़ करेंगे। सोशो culture की बात करें, राखी एंड गंगा स्नान, मतलब सारे लोगों को जो है अपना भाई दिखा, भाई बहन की तरह रिलेशनशिप दिखाया गया है, भाई भाई की तरह, हिंदू मुस्लिम हो। आमर सोनार बांग्ला एंथम गाया करते थे। भारत माता पेंटिंग बाय रविंद्रनाथ अबिंद्रनाथ टैगोर दोस्तों। Next, so British used policy of carrot and stick to curb the Swadeshi movement through repression, conciliation and suppression strategy. इनको काउंटर करने के लिए रेप्रेशन में गवर्नमेंट ने सारे पब्लिक मीटिंग्स को, प्रेस को, प्रोसेशन को बैन कर दिया था। और कंसिलिएशन में उन्होंने प्रॉमिस किया था reform to moderate that resulted due to split in nationalist rank दोस्तों। They suppress the movement with heavy hand, so using this approach they were successful not only in splitting Congress but curbing the movement. Okay, moderate और जो एक्सट्रीमिस्ट थे दोनों भी अलग हो चुके थे सूरत सेशन में, वहाँ भी तोड़ दिया था इन्होंने, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे बंगाल को भी तोड़ दिया था। एक सक्सेसफुल मूवमेंट रहा उनके लिए। And following were the contribution of Swadeshi movement. पहला है फर्स्ट मास मूवमेंट दोस्तों, it showed rise of nationalism on mass level. Culture upsurge as Bharat Mata painting and song Amar Sonar Bangla. Social base increased from just upper class to now covering lower middle class as well. Okay, social innovation की बात करें, there were innovative methods and techniques such as boycott, Atmashakti, fasting, praying and promoting Swadeshi. चलिए उसके बाद आता है हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट है। Under the leadership of Mahatma Gandhi, the non cooperation movement was launch on first August 1920. There were the following reasons. क्या है? पहले resentment at British after World War One, because the people hope that they would be rewarded by autonomy for supporting. World War One में गांधी जी ने इसीलिए भेजा था सारे लोगों के ब्रिटिशर्स में, सॉरी हमारे इंडियन आर्मी को, ये उम्मीद थी कि उसके बाद जो है हमको एक ऑटोनॉमी स्ट्रक्चर दिया जाएगा, बट हुआ नहीं। वो home rule movement provided basic foundation for mass movement. Rowlatt Act and Jallianwala Bagh massacre broke the faith of people दोस्तों, वहाँ से टुकड़े हो चुके थे लोग। Khilafat movement was launch because the Ottoman Caliphate was propose to be dissolve. ठीक है, एंड क्या क्या फीचर्स है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के, ये इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट्स आप हो सके तो एज इट इज़ याद कर लीजिए, एग्जाम में अच्छे मार्क्स मिलेंगे आपको। पहला है peaceful and non violent movement हो गया। दूसरा huge participation by Muslim population, sorry. तीसरा successful economic boycott of British goods. Fourth हो गया mass movement in which people participated in large numbers. Fifth, restructuring of Congress at grass root level and Congress department demanded Swaraj for self government. Okay, उसके बाद फिर उसको कॉल्ड ऑफ कर दिया गया क्योंकि चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ था ना, जहाँ पे 22 पुलिसमैन को जिंदा जला दिया था दोस्तों पुलिस स्टेशन में। नेक्स्ट है हमारा सिग्निफिकेंस ऑफ नॉन कोऑपरेशन, किस तरह से आप समराइज करेंगे। देखिए हिंदू मुस्लिम यूनिटी हमको देखने को मिली यहाँ पे। People become consciousness of their political rights. Okay, indigenous industries and khadi were promoted. It shook the British Empire as a large number of people were participated.
तो नेक्स्ट आता है हमारा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट दोस्तों। It started with salt satyagraha और गांधी जी ने इसको लेड किया था, यानी लीड किया था, जो भी आप कहें। Okay, from the Sabarmati Ashram on 12th March 1930 and marched to reach Dandi, a coastal village, to break salt law by producing salt from sea water on 6th April 1930. Along with Gandhiji, 60,000 people were arrested. People participated in widespread civil disobedience movement not only for salt tax but also for other unpopular tax law. कौन से कौन से? Forest tax, chowkidar tax, land tax, etc. Rajagopalachari led a uh, similar movement in southeast from Trichy to Vedaranyam in Tamil Nadu. Kelappan led a march in Malabar region from Calicut to Payanur. In Peshawar, frontier Gandhi Khan Abdul Ghaffar Khan took march forward. Sarojini Naidu ने भी किया था धरसाना में। The movement ended with Gandhi Irwin Pact in which British government released all the political prisoners and Congress participated in second round table conference. क्या क्या इम्पैक्ट रहा है इस मूवमेंट का? पहला देखिए, it pushed the Indian freedom struggle into limelight in Western media. It brought a lot of people, including women and depressed classes, directly in freedom movement. It showed strength of Gandhiji method of non-violent struggle दोस्तों, ठीक है। तो हम अब आ चुके हैं क्विट इंडिया मूवमेंट में। Quit India movement was a result of following factors. क्या क्या है? पहला जो है फेल्यूर ऑफ क्रिप्स मिशन, जी हाँ, popular discontent due to inflation and shortage of essential commodities. Japan shattered white prestige in World War Two दोस्तों। Weakening of Britain in World War Two, usage of draconian measures to suppress civil liberties, okay. और महात्मा गांधी ने क्विट इंडिया मूवमेंट को स्टार्ट किया था फ्रॉम गोवालिया टंक मैदान ऑफ मुंबई ऑन 8 अगस्त 1942 में। और यहाँ पे बताया एक स्लोगन, डू और डाई, करो या मरो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। कहाँ पे शुरू हुआ था ये भी नाम याद रख लीजिए। British government arrested all major Congress leaders like Gandhi ji, Jawaharlal Nehru, Sardar Patel, okay, young leader Jayaprakash Narayan, Ram Manohar Lohia, Aruna Asaf Ali, सारे को अरेस्ट कर दिया गया था दोस्तों, ओके। बट इनको नहीं, यंग लीडर्स ने एक्चुअली इस मूवमेंट को संभाला था, बट जो फेमस लीडर्स थे कांग्रेस के, गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू, उनको अरेस्ट किया था। More than 1 lakh people were arrested. Government hit with hat hands. More than 10,000 people died in lathi charge also. Okay, क्या क्या फीचर्स हैं इसका? पहला जो है demand of complete independence, violent को ख़त्म कर दिया जाए, वाइडर मास पार्टिसिपेशन हुआ था इसमें, underground activities, okay, parallel government, इसमें इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं क्विट इंडिया मूवमेंट के। This were parallel government established such as Satara, Ballia. First time Gandhiji ignored violent offshoots and continued the movement. अभी चलते हैं मॉडल क्वेश्चन पेपर पे, जो एक्सपेक्ट करते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। पहला जो है, the revolt of 1857 was cumulative effect of character and policy of colonial rule in India. उसको हमको एलाबरेट करना है। आईएएस में ही पूछा था दोस्तों, 2019 का है।
पहला जो है आपको एक स्ट्रक्चर लिखना पड़ेगा नेचर ऑफ रिवॉल्ट। देखिए क्या पूछा है यहाँ पे कि एक नाइनटीन एटीन फिफ्टी सेवन का क्या ऐसे रीजंस है जो इस तरह का रिवॉल्ट हाईलाइट हुआ था। तो 1857 के सारे जितने भी रीजंस है, socio economy, political reasons, okay, administrative reason, economic reason, सारा कुछ आपको एक बीस लिखना पड़ेगा, राइट। क्या क्या पॉलिसीज लाए थे जिसकी वजह से ये ट्रिगर हुआ था और उसके बाद क्या क्या सिग्निफिकेंस है। और समरी में आप ये भी लिखिए कि आफ्टर द रिवॉल्ट ऑफ 1857 क्या बदलाव लाए गए, ये भी एक पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड नहीं किया है, बट मेरा सजेशन ये है कि आफ्टर एटीन फोर्टी, 1857 एक दो पॉइंट या फिर एटलीस्ट तीन चार पॉइंट में आप समरी में लिखिए, ज़्यादातर नहीं। Okay, next discuss the impact of home rule movement on freedom struggle की बात करें। देखिए बाल गंगाधर तिलक जी ने होम रूल लीग को एस्टैब्लिश किया था in Poona, okay, at Poona in April 1916, while Miss Annie Besant established Home Rule League at Madras in September 1916. ये मूवमेंट का ये मकसद ये है कि सेल्फ गवर्नमेंट को लाया जाए British empire and major aim was the promotion of political education. Following were the impacts क्या है, पहले creation of organisational link between urban and rural areas which was important for mass participation of the people. दूसरा birth of a generation of nationalist leaders दोस्तों, ओके। उसके बाद it brought the moderates और एक्सट्रीमिस्ट बैक टू कांग्रेस। जी हाँ, ये सूरत स्प्लिट में अलग हो चुके थे ना, दोबारा से इनको जोड़ा गया। The movement was able to spread political consciousness in many parts of India and it expanded the social base as a participation of women started increasing. ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है discuss the reason for development of extremist phase along with their methods. Surat split में आपको पता है मॉडरी मॉडरिस्ट और एक्सट्रीमिस्ट दो टुकड़े हो चुके थे। मॉडरेट्स जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन के लॉ के अंदर, उनके पॉलिसीज़ के अंदर धरना से, प्रोटेस्ट से हासिल करना चाहते थे, बट एक्सट्रीमिस्ट जो है वायलेंट तरीके से हासिल करना चाहते थे। So moderate had created platform to promote anti imperialist sentiment but only within four walls of law, जैसे मैंने कहा ना लॉ के अंदर ही, राइट। सो इनके बीच में तनाव होने की वजह से एक्सट्रीमिस्ट फेज निकला है, जहाँ पे realisation of true nature of British rule, growth of confidence and self respect, impact of education की वजह से, okay, international events demolishing myth of white supremacy, किस तरह से अफ्रीका में, सॉरी अमेरिका में, अफ्रीका में, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में लोग जो है रिवोल्ट कर रहे हैं, ओके, और जिस तरह से इंडिपेंडेंस मिल रहा है उनको, तो वही एक इंटरनेशनल इवेंट्स भी है एक। There was dissatisfaction with achievements by moderates. Moderates देखिए धरना करना ठीक है, अच्छी बात है, लॉस के बीच में रह के काम करना it's actually it's very good thing, okay, हमेशा वायलेंट नहीं होना चाहिए, बट वहाँ से कोई रिजल्ट नहीं आ रहे थे, ये देखकर ना एक्सट्रीमिस्ट्स को बहुत ही घुटन महसूस होने लगी थी दोस्तों। वो चाहते थे कि ब्रिटिशर्स को वहीं का वहीं ख़त्म कर दें। एंड रिएक्शनरी पॉलिसी जिस तरह से लेकर आ रहे थे कर्जन, डिवीजन ऑफ बंगाल हो गया या फिर सब्सिडरी अलायंस, कि न जाने क्या क्या लेके आए थे उससे पहले भी, तो सारा कुछ इनको जो है एक अवेयरनेस की तरह हो गया है और उनको ये पता चल चुका था कि ब्रिटिशर्स जो है मानने वाले नहीं हैं, सो इसीलिए ये एक्सट्रीम मेथड यूज़ कर रहे थे। डेवलपमेंट ऑफ ट्रेन लीडरशिप हो गया। ओके, देखिए यहाँ पे मेथडोलॉजी है एक्सट्रीमिस्ट की, क्या है? Boycott of foreign goods, support for indigenous education industry, public meeting agitation. इनकी आइडियोलॉजी क्या है? Believe in capacity of masses, Swaraj एक गोल है और डायरेक्ट पॉलिटिकल एक्शन होना चाहिए। So discuss the reason for development of militant nationalism along with their methodology. दोस्तों क्यों ऐसा हुआ है इसके रीजंस आपको बताना है। तो पहला है understanding the exploitative nature of colonial state, British converted self sufficient economy into colonial economy, याद रख लीजिए। Defeat of Italian Russia in the international politics, Japan's modernisation via industrialisation हो गया। और तीस चौथा जो है बोयर वार हुआ था, famous war, and revolutionary movements all over the world, this is also one of the reason माना जाता है। और क्या क्या मेथडोलॉजी थी इन मिलिटेंट नेशनलिस्ट की, तो पहला जो है secret society such as Anushilan Samiti, Abhinav Bharat बनाया गया था ताकि स्ट्रैटेजी बनाए पाए। Assassination of the unpopular officials, for example a plague commissioner ran by Chapekar brothers. Okay, immense faith in the capacity of masses, individual act of heroism to set example and inspire people. Next, what was a Praja Mandal movement की बात करें, why did it start, what was a Congress stand with respect to it, क्या है actually Praja Mandal movement? Sorry, देखिए Praja Mandal was a group of people from princely states, princely state से बिलोंग करते थे। प्रजामंडल में सब्जेक्ट और princely state, chamber of prince, that is princely, aim is to uphold the popular and aim is to uphold सिर्फ, not the popular. Okay. Following are the reasons of Prajamandal movement. Undemocratic autocratic government होने की वजह से और pitiable condition of masses in princely states due to high taxes and minimum rights. मतलब ये ब्रिटिश गवर्नमेंट की वजह से क्या है, इतने हाई टैक्सेस लगाए जाते थे फार्मर्स के पर, ओके, उनके लैंड रेवेन्यू पर, और कोई राइट्स भी नहीं दिया जाता था दोस्तों, किसके पास जाके लड़ेंगे, तो इसीलिए इस तरह का मूवमेंट स्टार्ट किया गया था। ग्रोइंग नेशनलिस्टिक वेव हो गया, educated middle class of princely states provided leadership. Okay, उसका lavish life style of kings and princess की वजह से इनको खर्चा उठाना पड़ रहा है, जो नीचे तबके के लोग होते हैं उन्हीं के टैक्सेस के पैसे से ये लोग लैविश लाइफस्टाइल जी रहे थे। Earlier Congress focus mainly on anti British activities but started taking princely state interested in 1920 दोस्तों। In 1937 Congress demanded responsible government in princely states. 1938 the Haripura session of Congress declared princely state as an integral part of India. The Congress supported Praja Mandal movement. During Quit India movement, Congress gave call to all people. ठीक है। Next है discuss the role of working class in the freedom struggle.
पहला फेज़ वन की बात करें जो 1875 से लेकर 1980 तक हुआ था, वहाँ पे जो नेशनलिस्ट थे they differentiate between British and Indian own factories. They did not want to hamper competitive edge of Indian factories. उसके बाद फेज़ टू आया 1918 से लेकर 1924 तक, जब रशियन रेवोल्यूशन बहुत ही ओके हाई पीक पे था। Formation of Comintern and emergence of Mahatma Gandhi as a leader, इस सारा कुछ इन्होंने वर्कर्स की तरफ सारा फोकस कर दिया गया था दोस्तों। उसके बाद फेज़ थ्री आया 1924 टू 1934। गवर्नमेंट ने एक ट्रेड यूनियन एक्ट 1926 को पास किया था ताकि जितने भी ट्रेड यूनियन है फैक्ट्रीज के उसको प्रॉपरली रेगुलेट कर पाए, और इसमें से ज़्यादातर आपको कम्युनिस्ट इन्फ्लुएंस देखने को मिला है दोस्तों। वर्कर्स भी पार्टिसिपेट किए थे, साइमन बाइकॉट कमीशन जब हुआ था उसमें पार्टिसिपेट किए थे। उसके बाद फेज़ फोर आया 1935 से लेकर 1947 तक। यहाँ पे Congress minister with provincial autonomy were sympathetic to workers demand and passed several favourable legislation दोस्तों। Workers followed policy of peace during initial years of World War II but participated upsurge in post-war environment. Okay. Next question is, discuss the tribal uprising in India during British rule. Very, very important question. In fact, uh, this question has been asked in I A S exams also. Okay. So tribal communities uprising against British government was due to oppressive policy. जी हाँ, जिस तरह से लोग पॉलिसी बना के एक्सप्लॉइट कर रहे थे ना, सारे इंडिजिनस हैंडीक्राफ्ट्स हो गया, पीजेंट्स हो गया, ओके, जो गुड्स को एक्सप्लॉइट किया जा रहा था उसको देखकर यहाँ पे अपराइजिंग्स होने लगे। क्या क्या रीजंस है? To get rid of outsiders, British rule led to influx of outsider in tribal areas. To protect forest in order to fulfil the demand of natural resources, Britishers started exploiting of tribal forest. उनके ज़रूरत के लिए ये लोग जो है एक्सप्लॉइट करना शुरू हो चुके थे। To protect the traditional entity identity, there was a tribal uprising against Christian missionaries दोस्तों। To protect social and economic tribal life, okay, and uh, tribal rebellion in the British India took place for culture, social and political reasons. Next, do you think the revolt of 1857 was a failure? ये भी important question है, analytic question जिसे कहते हैं। Okay. So success or failure of any revolt is not always measured by its objective uh, fulfillment, but by criteria such as how well it performed as compared to its predecessor दोस्तों। Okay, so किस तरह से ये इम्पैक्ट पड़ा है, आगे चलकर इसका क्या हमको बेनिफिट मिलेगा उसके ऊपर डिपेंड होता है। ओके, ऐसा नहीं कि सक्सेस फेलियर इस आप सिर्फ ऑब्जेक्टिव फुलफिलमेंट हुआ है या नहीं उसके पर बेसिस पे आप डिसाइड नहीं कर सकते दोस्तों। बट एनी हाउ एक चिंगारी थी जिसको हमको ऐसा मान के चल सकते हैं कि आगे चलकर हमको इंडिपेंडेंस मिला इसी के ज़रिए से, राइट। लोगों के बीच में अगर देशभक्ति नहीं जागती तो कब तक, आज तक भी शायद हम लोग ब्रिटिशर्स के ही कब्जे में होते।
तो क्या आप इसे you know success कह सकते हैं ना, इसको भी एक तरह का success. So revolt started as Sepoy mutiny from Meerut on 10th May, but joined hands by but joined by feudal lords such as Bahadur Shah, Center General Bakht Khan, Begum Hazrat uh, Mahal, Nana Sahib, Rani Lakshmibai, जो कि कई तरह के सिविलियंस भी पार्टिसिपेट किए थे इसमें, पीजेंट्स, फार्मर्स ने मिलके। और रिवोल्ट हैड लिमिटेड टेरिटोरियल, पहले मैंने आपको बताया था, राइट। मास पीपल उतना ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं किए थे दोस्तों। And every participant had his own motive to participate, which result in lack of coordination, common purpose. On other hand, British also worked to suppress the movement. बहुत ही हार्डली इन्होंने वर्क किया था। Revolt shows Hindu Muslim unity as a Hindu soldier march to Delhi to restore Muslim for leadership. ये पॉइंट अच्छा देखने को मिला हमको। इवन दो कई सारे हिंदूज भी पार्टिसिपेट किए थे, बट इन लोग जो है अपने लीडर को बहादुर शाह टू जो थे उनको ही मानते थे दोस्तों, right. British policy of annexation and expansion came to an end, और उसके बाद जो है कई तरह के चेंजेस किए गए, वो चेंजेस भी मैंने आपको बताया था, राइट। और उसके बाद even further Congress form as a safety wall to avoid another revolt in eighteen like 1857। It affected national consciousness during freedom struggle, और ये नेशनलिज्म के जो बीज हैं उसको बोया गया था दोस्तों। If we omit 1857 revolt from our history, then it is difficult to say about the possibility of independence in 1947. जैसा मैंने इस क्वेश्चन के स्टार्टिंग में कहा था कि अगर 1857 का रिवॉल्ट नहीं होता है तो आज भी शायद हम ब्रिटिशर्स के लोग के हाथ में ही होते थे, राइट। तो एक तरह की चिंगारी है दोस्तों, राइट। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। So comparison of key personalities दोस्तों, बेसिस ऑफ डिफरेंस और उनके पर्सनालिटीज़ क्या है वो हम बताएंगे आपको, इंपॉर्टेंट है। देखिए बेसिस ऑफ डिफरेंस की बात करें, महात्मा गांधी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर, इनकी आइडियोलॉजी अलग अलग थी। महात्मा गांधी नॉन वायलेंस सत्याग्रह थे और B R Ambedkar right based approach कर रहे थे दोस्तों। व्यूज ऑन कास्ट सिस्टम की बात करें, so consider varna system as a basis of division of labour. वही अंबेडकर साहब varna system as means of exploitation या फिर ऑपरेशन की तरह माना जाता था। लोअर कास्ट के ऊपर क्या व्यूज थे महात्मा गांधी के, gave them Harijan term and children of God, और इसमें महात्मा अंबेडकर साहब ने प्रिफर the term दलित दोस्तों। Means of empowerment of lower caste की बात करें तो गांधी जी का कहना था by changing heart of upper strata Dalits, unity of Hinduism. But ये हमारे अंबेडकर जो कह रहे थे कि राइट्स के लिए लड़ा जाए दोस्तों, कि second means to live Hinduism. Freedom struggle की बात करें, beacon of light and played key role और ए नेग्लिजिबल रोल माना जाता था। इम्पैक्ट की बात करें, Indian constitution embodies Gandhian principle, his ideology become basis of Indian policy, ठीक है। और अंबेडकर जी का कहना है कि real champions of Dalit played a key role in the constitution making as well as drafting Hindu code bill.
वही अगर आप सुभाष चंद्र बोस और गांधी जी के बीच में जो डिफरेंसेस थे वो अगर आप देखेंगे आइडियोलॉजी को रिलेटेड, तो पहला है ह्यूमनिस्ट, आइडियलिस्ट एंड मॉडरेट दोस्तों, ऐसा मानना था गांधी जी का। सुभाष चंद्र बोस बोल रहे थे कि ये सोशलिस्ट एंड रियलिस्टिक एक्सट्रीमिस्ट है दोस्तों। Okay, strategy for freedom struggle, non violence की तरह लड़ाया जाए, ओके, एंड मोरालिटी जो है, he didn't wish victory over the ruin of British, but यहाँ पे स्टॉन्च नेशनलिस्ट फाइटर थे। उनका ये कहना था तुम खून दो हम तुमको आज़ादी देंगे, मतलब वायलेंट मीन्स हो गया इनका। सॉर्ट सपोर्ट ऑफ हिटलर दोस्तों। एंड स्टेट रोल की बात करें, गांधी जी का कहना है कि स्टेटलेस सोसाइटी बने, और सुभाष चंद्र बोस जी ये कहते थे कि यहाँ पे जो है mix of you know communist and democratic ideals. Economy की बात किया जाए, ट्रस्टशिप, ओके, यहाँ एंड सुभाष चंद्र बोस का कहना है कि सोशलिस्ट मॉडल हो। नेशनल प्लानिंग की बात करें, डिसेंट्रलाइज और विलेज बेस्ड रूरल इकोनॉमी होनी चाहिए दोस्तों, डिसेंट्रलाइज्ड। बट सुभाष चंद्र बोस जी का कहना है कि सेंट्रलाइज्ड होनी चाहिए, ओके, अर्बन इकोनॉमी को जो एम्फेसिस किया गया है। Working style, freedom fighter as a social reformer की तरह काम किया करते थे, कई तरह के मूवमेंट्स में पार्टिसिपेट किए, non cooperation movement, civil disobedience movement, quit India movement, right, और हरिजन वुमेन फार्मर्स के लिए अप, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए कई तरह काम किया गांधी जी ने। वही सुभाष चंद्र बोस, इनकी एक सेपरेट आर्मी ही थी, Indian National Army, educating mass specially young people, और रेवोल्यूशनरी थे दोस्तों। उसके बाद आ गया महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू के बीच में जो डिफरेंसेस थे आइडियोलॉजी को लेकर, वो हम डिस्कस करेंगे। सो आइडियोलॉजी में अगर आप देखेंगे तो दोनों के बीच में जो डिफरेंस था कि महात्मा गांधी का कहना है कि ह्यूमैनिस्ट और आइडियलिस्ट बरकरार रहनी चाहिए, और जवाहरलाल नेहरू जी का कहना है कि सोशलिस्ट रहना चाहिए दोस्तों। रोल ऑफ स्टेट में कैसा था, स्टेटलेस सोसाइटी थी इनकी। सो स्टेटलेस सोसाइटी होना हमारे गांधी जी का एम था। Individual is so responsible that there is no less need of state, okay. उसके बाद जवाहरलाल नेहरू स्ट्रॉन्ग स्टेट की डिमांड किए थे which will promote equity and prosperity. Planning की बात करें तो गांधी जी का ये कहना था कि बॉटम से लेकर अप तक जाए, मतलब मैंने पहले भी बताया था आपको कि डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग होनी चाहिए दोस्तों। जवाहरलाल नेहरू जी का कहना है कि टॉप टू डाउन जाए दोस्तों, being a Soviet model. Driver of growth मानना था गांधी जी का कि एग्रीकल्चर एंड रूरल इकोनॉमी है मेन, एंड uh, हमारे जवाहरलाल नेहरू जी के जो पर्सपेक्टिव्स थे वो इंडस्ट्रियल और अर्बन इकोनॉमी को लेकर ज़्यादा थे, स्पेशली वो हैवी इंडस्ट्रीज़ को ज़्यादा फोकस कर रहे थे दोस्तों। Okay, and economic model, trusteeship, responsible the individual voluntary involvement in redistribution of wealth, हमारे गांधी जी का कहना था, and state led redistribution of wealth का ये हमारे जवाहरलाल नेहरू जी का कहना था दोस्तों। उसके बाद गांधी जी और रविंद्रनाथ टैगोर एजुकेशन के रिलेटेड क्या अपने अपने विचार रखते हैं। देखिए ये विचार मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ऐसा नहीं कि मैं कुछ पीडीएफ पढ़ रहा हूँ, ठीक है, ये विचार इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि आपको एज it is इसी तरह कोशिश करें कि पॉइंट्स लिखे एग्जामिनेशन में। ओके, हम लोग इतनी मेहनत करते हैं आपको कि इतने you know money खर्च करके पैसा बुक मंगाते हैं, उसको स्कैन किया जाता है प्रॉपरली, राइट, ताकि लोगों तक आपको फ्री पहुंचे दोस्तों।
Right, we are not here कि आपको जो है समझाते बैठे हर चीज़ को, बिकॉज हम लोग एक, एक पाथ आपको दिखा रहे हैं कि वे आपको दिखाया जा रहा है कि किस तरह से आप अप्रोच कर सकते हैं इन किताबों के ज़रिए से। याद करना आपको ही है, पढ़ना आपको ही है, एग्ज़ाम लिखना आपको ही है। मैं जाके वहाँ पे आपकी जगह एग्ज़ाम नहीं लिख सकता, मैं जाके आपके दिमाग में जो है याद नहीं रख सकता, आपके दिमाग में घुस के, राइट। तो अगर आपको कमेंट करना ही है कि पीडीएफ पढ़ा रहा है या फिर किसी चीज़ का कॉपी कर रहा है, कर रहा है, तो प्लीज़ स्टॉप इट ना, ख़त्म। आप किताब खरीद लीजिएगा, हार्डली कितना होगी किताबें, राइट, खरीद लीजिए, आप पढ़िए खुद, राइट। हमको, हमको बहुत खुशी होगी कि अगर आपने आ, कोई अच्छे स्टेट में, कोई स्टेट गवर्नमेंट में, सेंट्रल गवर्नमेंट में नौकरी लेकर आते हैं। हमको बेसिकली मकसद यही होता है दोस्तों कि लोगों को एक ज़रिया बताया जाए, बस उतना ही। कई सारे ऐसे गरीब बच्चे हैं, कई सारे ऐसे गरीब लोग हैं जो उनका खुद का दिन का गुजारा चलना मुश्किल होता है, बट उनके पास एक ज़ील होती है कि मैं कुछ करूं, बट उनके पास फाइनेंशियली नहीं होता है। उन लोगों के लिए आजकल तो हर के पास जो है एक्सेसिबल होता है यूट्यूब, चाहे अपने पास खुद का फ़ोन क्यों ना हो, दूसरे के फ़ोन से भी कोई कई सारे लोग पढ़ते हैं। इनफैक्ट मैंने खुद पढ़ा है, मैं एक लाइव एग्जाम्पल हूँ आपके सामने। मैंने खुद जब मेरे अर्ली स्टडीज़ में मेरे पास उतना पैसा भी नहीं होता था कि मैं खुद का एक स्मार्टफोन खरीद सकूँ, राइट। मैं मेरे चाचा ताए उनके उनके स्मार्टफोन्स, जो घर के नेबर्स होते हैं उनके स्मार्टफोन्स वन आवर के लिए जो है, इनफैक्ट ऐसे दिन भी मैंने देखे जो वन आवर का रेंट भी मैं पे करता था सिर्फ स्मार्टफोन के लिए। तो आपको इतना सब एक्सेस हम लोग दे रहे हैं, राइट, हम लोग इतना आपको फिजिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो जाते जाते एक लाइक, कुछ ना कुछ अच्छे कमेंट्स लिख के जाइए ताकि हम हमारी टीम को भी मोटिवेट हो, राइट? अगर आपको दिल इतना ही बोल रहा है कि मैं इसको नेगेटिव कमेंट करूं तो प्लीज़ अवॉइड दैट, चैनल से चले जाइएगा कि कोई और चैनल जहां पे आपको अच्छा पढ़ा रहे हैं। आई एम वेरी हैप्पी दोस्तों, राइट। मुझे किसी से दुश्मनागी नहीं है। अगर आप अपने नेगेटिव कमेंट्स रखेंगे ना तो उसका प्रभाव जो है दूसरे स्टूडेंट्स पे पड़ना शुरू हो जाएगा, बट उसी का डर है मुझे, right. And I respect your comments, I respect your whether it is bad और गुड, जो भी हो मैं रेस्पेक्ट करता हूँ, बट गुस्सा इसीलिए आता है मुझे कि देखिए हम इतनी मेहनत करके लेकर आते हैं आपके सामने, आप पसंद आया ठीक है, ओके, पसंद नहीं आया तो आप जा सकते हैं दोस्तों, बट नेगेटिविटी मत फैलाइएगा कमेंट्स में, ठीक है। चलिए गांधी जी और रविंद्रनाथ टैगोर की जो व्यूज़ थे एजुकेशन पे उनके हम जान लेते हैं। गांधी जी का कहना है कि कम्प्लीटली वेस्टर्न एजुकेशन को रिजेक्ट किया जाए दोस्तों, ओके, बिकॉज एक सेंस ऑफ इन्फीरियरिटी क्रिएट करती है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं western education basically on English model पे डिज़ाइन किया जाता है इसको, ओके। और यहाँ पे हमारा इंडियन जो है वो एक ट्रेडिशनल culture पे चलता है, यहाँ पे एक लोकल लैंग्वेजेस होती हैं, तो अगर कोई अगर कोई इंग्लिश बात करने लग जाए तो एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पे देखा जाता है इनको। बट हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी का कहना है कि एक्सेप्टेंस ऑफ वेस्टर्न एजुकेशन ये है कि हमारी इंडियन लर्निंग को एनहेंस कर देती है ये, ठीक है। मेथड ऑफ लर्निंग की बात करें, नई तालीम कहना है हमारे गांधी जी का, and more interested in skill development, okay. और हमारे टैगोर जी का कहना है curiosity as means of learning, Plato's method of creating curiosity as means of learning दोस्तों।
मीन्स मशीन्स एंड टेक्नोलॉजी की बात करें, Gandhi ji was critical of machines and technology. वही टैगोर जी का कहना यह है कि teaching modern science along with the traditional language होना चाहिए दोस्तों। तो चलिए प्रीवियस ईयर के जो सॉल्व क्वेश्चन एंड आंसर है यूपीपीसीएस के जो पेपर है वो देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, revolt of 1857 was turning point of Indian history. Analyse कीजिए इसको। देखिए इन्होंने किस तरह से लिखा है। पहली बात आपको जो है 1857 के जो इमीडिएट इफेक्ट्स हैं और क्या-क्या फैक्टर्स हैं वो आपको इसमें लिखना पड़ेगा दोस्तों। किस तरह से एक एक्सटेंशन ऑफ मुगल एम्पायर को लेड हुआ था, राइट, इसके आफ्टर इफेक्ट्स की बात करें। और ईस्ट इंडिया कंपनी ने you know इस रिवॉल्ट के बाद किस तरह से कई तरह के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट्स को पास किए गए, राइट, और जो आर्मी में जो लोग थे ना इंडियंस उसको कम कर दिया गया था, सोशल रिफॉर्म्स बंद कर दिए गए थे, राइट। तो सारा कुछ आपको यहाँ पे लिख सकते हैं दोस्तों, जो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है स्टार्टिंग में लेक्चर के, वही आप देखिए ब्रिटिशर्स ने कैरेक्टरिस्टिक पॉलिसीज़ दिखाया है यहाँ पे, और you know annexation या फिर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की पॉलिसीज़ को कम्प्लीटली बंद कर दिया गया था दोस्तों। यानी अभी इससे बाद से ये जो है लोग अपने टेरिटरी को एक्सपैंड करना बंद कर दिया गया था, इससे पहले हुआ करते। तो सारा पॉइंट्स आप यहाँ पे लिख सकते हैं। Next, examine the role of Q I M, quit India movement in the freedom struggle. क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं जिस तरह से क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट हुआ था उसमें कई तरह के डिमांड्स क्रिएट हुए थे दोस्तों, जैसे कि इमीडिएट एंड होना ब्रिटिश रूल का, declare the commitment of free India to defend itself against all type of fascism, to form a provisional government की बात की गई थी दोस्तों, और a sanction of civil disobedience movement भी कहा गया है। और यहाँ पे हमारे गांधी जी ने एक फेमस स्लोगन भी कहा था, डू और डाई। ये मैंने क्विट इंडिया मूवमेंट जब मैं पढ़ा रहा था आपको ऊपर के पेजेस में तभी आपको मैंने बताया था दोस्तों। ठीक है? और ninth August revolutionary movement ordinance, the policy in one stroke arrested all the top Congress party leaders. उसके बाद जो यंग लीडर्स थे उन्होंने आगे बढ़ाने की कोशिश की है, जैसे कि अरुणा आसफ अली, अटल बिहारी वाजपेयी, राम मनोहर लोहिया, बीजू पटनायक, ओके, जो सेकंड लाइन ऑफ लीडरशिप इनको कहा जाता है, इन्होंने आगे बढ़ाया इस मूवमेंट को। वो भी पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। यूथ, वुमेन्स, वर्कर्स, पीजेंट्स, किस तरह से इन्होंने इस मूवमेंट में बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट किया था दोस्तों। ओके, पैरेलल गवर्नमेंट फॉर्मेशन हुआ था बलिया में, ठीक है, ये भी मैंने कहा था आपको। Maharashtra was a important feature of this quit India movement. It gives major setback in British authority. They got shook with the loss of prestige in Second World War, simultaneously got back root in India दोस्तों। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था, discuss the expansion of British rule in India during governor generalship of Lord Wellesley. Lord Wellesley came to India at the young age of 37. During that time, England was fighting with the French all over the world. Wellesley stayed in India from 1798 to 1805. Okay, he was a staunch imperialist who was of view that French menace in India can only be countered if the money acquires direct control of Indian empires. ठीक है, The above strategy of Wellesley came to be called as policy of subsidiary alliance दोस्तों। जी हाँ, उनमें कई सारे टर्म्स कंडीशंस रखे गए थे कि अगर कोई, यू नो यहाँ पे देख सकते हैं आप, surrender external relation to be the part of company, ताकि कोई वॉर ना लड़ पाए, conduct negotiation with other states, state to accept British resident as it headquarter, not to employ European without consulting to company, company not to interfere in internal state of जो भी अफेयर्स होते हैं उसमें नहीं घुस सकते आप, okay, and army of British soldiers to be station headquarter in the expense of state treasury दोस्तों। So states who accept the subsidiary alliance include Nizam of Hyderabad, Mysore, Awadh, Tanjore, Peshawar, okay, uh, Raja of Berar and Scindia, Rajput states जैसे कि जोधपुर, जयपुर और बूंदी, ये सारा कुछ इसी में एनेक्स कर दिया गया था दोस्तों, राइट। एंड उसके बाद जो है foundation laid by the Lord Wellesley was completed by Lord Dalhousie through its policy of doctrine of lapse, which ultimately both policy came as a first war of independence in 1857 दोस्तों, ठीक है। तो तरह तरह के पॉलिसीज अपनाए गए, ये सारा कुछ जो है एक रीज़न माना जाता है इन चीज़ों का, जो एक फायर जाग उठी थी हमारे इंडियंस में, जो सिपाही रिवॉल्ट हुआ था 1857 में। इसके अलावा भी मैंने इमीडिएट इफेक्ट भी आपके सामने डिस्कस किया था दोस्तों कि किस तरह से कैट्रिजेस में, जो एनफील्ड राइफल की कैट्रिजेस में पिग फैट, काउ फैट को यूज़ किया जाता था, उसके इमीडिएट इफेक्ट से जो एक ट्रिगर होना शुरू हो चुका था दोस्तों, राइट। क्योंकि एक रिलीजियस मैटर जब आ जाता है ना तो इंसान जो है एकदम जोश में आ जाता है, राइट। तो इसीलिए एक इमीडिएट इफेक्ट हुआ, बाद में अच्छा ही हुआ क्योंकि एक इसको जो है हम फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस इसीलिए कहते हैं क्योंकि क-, इतने सालों तक इतना मास मूवमेंट हमको देखने को नहीं मिला। Even though they got failure, उनको उनके हाथ में जो है, अ, जो है नाकामयाबी ही लगी है, अ, बट एक स्पार्क है जिसको हम डायरेक्टली रिलेट कर सकते हैं 1947 के इंडिपेंडेंस में दोस्तों। Okay, so this is about the basic overview, basic idea. हमने फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में पढ़ा, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में मैंने आपको बताया, मॉडल क्वेश्चन पेपर भी हमने पढ़े यूपीपीसीएस में जो पूछ सकते हैं आगे चलकर। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट टॉपिक में इसके, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।